हेलो दोस्तों आप सबका स्वागत है एक बर फिर से एश्टो गुरू चैनल पर मैं आप सभी के लिए आज लेकर आया हूँ एक और नया टेरो सेशन और आज का विशे है कि आपका अक्टूबर का महीना कैसा रहने वाला है अक्टूबर 2024 आपके लिए कैसा रहेगा इस पर टेरो की क्या गाइडन्स है यही आज मैं कवर करूँगा आज की इस रेडिंग के लिए तीन पाइल्स को बनाया गया है जिनके सिंबोलिक्स आपकी स्क्रीन पर अब एक साथ दिखाय जा रहे हैं भगवान ब्रह्मा पाइल न रेकॉर्डिंगली आज की रेडिंग को देखिए यह आपके साथ रेजोनेट करेगी हर बार की तरह इस बार भी सभी पाइल्स के लिए टाइम स्टेम्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्षन दोनों जगां पोश्ट कर दिया गया है अपनी पाइल के रेडिंग पर डिर और मेरे रेगलर वीवर्स और सब्सक्राइबर्स आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोजर एक प्रोफेशनल टेरो रीडर भी हूँ तो आपकी स्क्रीन पर ये नमबर आपको प्रोफेशन को बुक करने में तो चलिए आज की डिंग करते हैं और आपकी पाइल में मिलते हैं हेलो पाइल नंबर वन आप सबका स्वागत है आपके रीडिंग में आपने भगवान ब्रह्माजी को चुना था मेरे बगल में ब्रह्माजी की तस्वीर लगा दी गई है ब्रह्माजी सृष्टी के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं जो ग्रहन और शत्र गैलेक्सी हम हैं वो इन ही के द्वारा निर्मित होती है आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपका अक्टूबर 2024 कैसा रहने वाला है कार्ड नमबर वन आपके लिए अपियर हुआ है टू अफ कप्स सेकंड पोजीशन पर आपके लिए कार्ड है एस अफ कप्स कार्ड नमबर थ्री आपके लिए है दो वर्ल्ड फोर्थ पोजीशन पर आपके लिए कार्ड अपियर हुआ है पेज ओफ वान और अंतिम कार्ड आपके लिए अपियर हुआ है, seven of pentacles, आपके लिए पाँच कार्ट्स अपियर हो चुके हैं, traditional tarot decks है, अक्टूबर का महिना कैसा रहेगा, इस महिने कुछ नई opportunities और कुछ मामलों में एक से अधिक opportunities मिलने की possibilities है, ये महिना काफी अच्छा और used to आपके लिए रहेगा, बढ़ि आपके जीवन में एक नए अध्याई की तरह जुड़ेगा, जो आपके जीवन को एक नए आयाम की और ले जाएगा, ब्यापारिक आर्थिक मामलों में लाव दिखाई देता है, इस महिने आपके कुछ एक सपने पूरे होने की दिशा, दशा तै होनी शुरू होगी, लेकि आपको कंटीनियू रहना पड़ेगा अपने कार्य में, अपने एफर्ट्स में, क्योंकि आपके अपने एफर्ट्स के बेसिस पर चीज़ें जिस तरह से मुड़ेंगी, वो आपको काफी हद तक सपोर्ट करेगा और आपके फेवर में लाएगा चीज़ों को, इस महीने अक है या थोड़ा मुश्किल है, तो मानकर चलिए कि आपके द्वारा सोची गई एक्सपेक्टेड टाइम लाइन में ये पूरा होगा, लेकिन वो एक्सपेक्टेड टाइम लाइन त्वरित की नहीं होगी, जैसे कई बार हम सोचते हैं कि जल्दी से ये काम हो जाए, उस तरह से नहीं होगा, एक देखें कई बार क्या होता है कि हम सोचते हैं, चाहते हैं चीज़ें जल्दी हो जाए, लेकिन हमें अंदर से पता होता है कि सिचुएशन कितना समय लगाएगी, कितना टाइम लगेगा, तो वो जो अंदर से पता है, वही टाइम लाइन है, जो बाहर से जीवन के अलग-अलग शेत्रों पर आपके लिए क्या आता है और एकल कार्ड से? लव रिलेशन्शिप के लिए कार्ड अपियर हुआ है गरुड गरुड देव जिन्हें हम भगवान विश्णु का वाहन के रूप में जानते हैं गरुड देव सूर्देव के सारथी अरुण सूर्देव के रत को चलाने वाले जो हैं उनका नाम है अरुड देव तो अरुड जी के ये छोटे भाई हैं गरुड देव तो माता विन्ता के पुत्र हैं इनकी माता का नाम विन्ता है विनीता नहीं, विनता ना खाली, ठीक, खर तो गरुण देव यहाँ पर आए हैं, आपके लिए लव रिलेशनशिप के बारे में इनफर्मेशन देने, गरुण देव प्यार के मामले में इनका जो जीवन चरित है, उसमें अगर हम प्रेम को देखें, प्रेम के भाव को देख गुलाम बंजना दासी बन गई थी अपनी ही जिठानी की ठीक है महरशी कश्यब की पतनी थी तो ये जिठानी बन देवरानी थी और ये जिठानी की अपनी दासी बन गई और लगभग però 1.000 या 1200 को यह दो रही दासी है लेकिन जब बताया गया कि अम्रित लेकर आजो, अम्रित अम्रित ले आओ, वो जो देवताओं ने छेपा कर रखा हुआ है, तो ये अम्रित लाने चले गए, देवताओं के साथ इनका भयंकर युद्ध हो गया, बहुत भयंकर युद्ध, बहुत सारे देवताओं को इन्होंने लहुलु लिए यूँखा था कुछ के उपर अम्रित को रखा गया थाम Kelash को तो अम्रित कालश के संपरक में आने की वज़ा से वों सुनक्त और महान हो गया हूए वाद की बात है इन्हों ने एक ऐसे कार्य को हां कर दिया जो असंभव था असंभव से भी असंभव मतलब 10-20 टाइम असंभव आप मालने तो यहां पर जो लव रिलेशनशिप के लिए आज यह कार्ड अपियर हुआ है गरुन देव का यह कहते हैं कि प्रेम के समंद में आप अपनी अपने समर्पण के प्रति अगर आप समर्पित हैं तो आपके प्यार में आपको एक spiritual improvement एक spiritual height मिल जाएगी एक highness मिल जाएगी वो भी spiritual लेकिन यहां यह नहीं है कि आप अपने प्रेमी के प्रति समर्पित हो जाए नहीं वो नहीं है उस व्यक्ति के प्रति समर्पण नहीं है उ उस प्रेम के प्रति आपका समर्पड यानि अपने ही प्रेम को इस चीज में हेल्प करेगा आपके लव रिलेशंशिप में इंप्रूमेंट लाएगा ये महीना आपके लव रिलेशंशिप में आपको एक ग्रोथ एक empowerment एक अधिकार और एक प्यार की फुहार देने वाला है तो ये बहुत बढ़िया है और अभी जनरल लिडिंग में भी यही आया था family के लिए related card appear हुआ है शुरी जगनाथ भगवान शुरी जगनाथ कुछ समय पहले जिनके रथियात्रा हमने celebrate करी शुरी जगनाथ परिवार के प्रती आपके अपने मनोभावों को दर्शाते हुए जहां आप अपने परिवार के प्रती अपने समर्पन और अपने positive point of view के लिए अपने आपको appreciate भी करते हैं और स्वयम को जानते हैं आपको बस इसी में बने रहना है परिवार के साथ आपको रहना है परिवार को साथ लेकर चलना है और परिवार के सदस्यों की feelings, thinking और उनकी advices का ध्यान रखना है बाद की बात है कि आप उनके advice पर agree नहीं है तो उनको reason बता दीजे कि फला फला reason से हम agree नहीं है और इस दिन आप अपने इस महीने आप अपने परिवार के साथ जितना ज़्यादा समय बिताएंगे जितना ज़्यादा परिवार को समझेंगे, understanding रखेंगे, जितनी खुद bonding बनेंगे, उतना बहतर result आएगा वैसे ये महीना आपको पारिवारिक मामलों में एक get together या एक togetherness प्राप्त होने के लिए संकेत कर रहा है financial मामलों में card appear हुआ है देवी सीता ये कहता है कि financial मामलों में आपको सबसे पहले investment on of sudden करने से थोड़ा सा समहल के रहना चाहिए अचानक के investment से बचना चाहिए आपने उपर confident रुखी आपका स्वयम पर अगर आत्म विश्वास नहीं है मानिज़े पैसा कहीं लगाना आप स्वयम में आत्म विश्वास नहीं रख पा रहे हैं लोग तो बहुत सही सही बता रहे हैं कि बिलकुल बढ़िया लगा दो लगा दो लेकिन आपका स्वयम पर आत्म विश्वास नहीं आरा तो रुख जाना है स्वयम पर जब तक आत्म विश्वास नहीं आएगा financial मामलों में ये महीना आपको gain नहीं करा सकता otherwise में ये महीना financial मामलों में आपके support में positive में हैं और किसी भी दृष्टी से पैसों का नुकसान नहीं होने वाला जब तक आप जान बूज के ना कर दे occupation यानि कि आपके ब्यापार या आपके profession से जोड़े मामलों में card appear हुआ है अगनी दे अगनी को सरवाधिक पवित्र माना गया है सनातन धर्म में अगनी से पवित्र कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है अगनी हर चीज को जला देती है और जला देने का अर्थ यहां पर जो लिया जाता है वो पवित्र कर देती है अगनी किसी भी चीज के साथ में किसी भी चीज के संपर्क में आने पर उसको उसका भक्षण कर लेती है खा जाती है ठीक है तो ये अगनी का सुरूप है सुभाव है अगनी देव तो अकुपेशन के मामले में आपको अपने आपको एक देखे दो चीजें हैं और दोनों पर आपको ध्यान देना है सबसे पहला अगर आप अपने बिजनेस जॉब या प्रोफेशन जिसमें आप हैं अगर आप एक ऐसे प्रोफेशन में आ गए हैं जिसमें आपका दिल नहीं लग रहा तो ठीक है काम करिये पैसा कमाना जरूरी है काम करिये लेकिन अपने पैशन को थोड़ी आच देनी शुरू करिये ठीक है अभी गरम नहीं हुए ना कड़ाई थोड़ा आच देना अगर आप इग्जैक्टली उस तरह के प्रोफेशन में हैं जो आपके दिल के बहुत करीब हैं तो उस तरह के प्रोफेशन में अपने आपको बस टू दा पॉइंट पर बनाए रखिए और चीजें आपके फिवर में रहेंगी यानि अकुपेशन के मामले में ये महीना कल्यूग में हैं और अभी थोड़े समय पहले ही 28 सत्यूग भीता है तो 12 सत्यूग में बहुत पहले की बात है जब समद्र मंतन हुआ था देवताओं राक्षोसों ने मिलके किया था भगवान विश्णू ने दूसरा उतार लिया था कूर्म के रूप में कच्छप के अगर किसी सबजक्ट में किसी विशय में किसी टॉपिक पर किसी पॉइंट पर आप पहसते हैं तो वहां डटे रहे हैं जब तक वह समझ में ना आ जाए बिलकुल वहां से पीछे नहाट है हमारे एक अध्यापक थे जब मैं पढ़ता था तो हमारे एक इंगलिश के टीचर थे उनका नाम थो राजेंदर प्रशाद दुवेदी नाम बताने में कोई बुराई नहीं है बहुत अच्छे टीचर थे हैं अगर कहीं वे फस जाते थे पढ़ाते पढ़ाते शिक्षक हैं शिक्षक भी कहीं कुछ किसी पॉइंट पर अटक सकता है अगर वे अटक जाते थे तो वे लाइबरेरी से बुक गाइड डिक्षनरी निकाल कर उसे क्लियर कर देते थे और अगर वहां से क्लियर ना हो तो वे अपने एक सीनियर अध्यापक से डिसकस करके अगले दूसरे तीसरे चौथे पांचवे छटवे पीरियड या दूसरे दिना करके उस पॉइंट को क्लियर जरूर करते थे छोड़ते नहीं थे उनको याद रहता था डटे रहना बने रहना उस समय हम बच्चे थे उनके उस एफर्ट को हम उतना नहीं समझते थे जितना आज हम उसकी वैल्यू को समझ रहे हैं वो वैल्यू आज भी उनके प्रति आदर के भाव को बनाए पूजकед हो सारी रह आसान हो जाएगी एक है रहत हो is now है बहुत बढहां कर दो कि कलाएं होती है उसको आसान भाशा में तो चंद्रमा घढटा जाता और बढ़ता जाता है चंद्रमा को रोग से ग्रस्त होने का शिराब दे दिया था उनके शोसुर ने उनके पतनियों के ज श्राब दे दिया कि छैरों हो जाएगा तो उन्होंने भगवान शिव की बहुत पूजा अर्चना की तपस्या करी शिव जी प्रकट हुए उन्होंने गटी कह यार श्राब को तो नहीं कुछ कर सकते लेकिन तुम छैरों के कारण डाउन जाओगे हेल्थ गिरेगी और फिर इ खिलेंगी तो 3000 चनद्रमव के अलग-अलग महिमumu को देखनेकी अलग महिमां крас dar देखने काटर हम नहीं देखा जाए तो चंद्रद्यों अच्छा चंद्रद्यों को जियोतिश शास्त्रों में भी महत्तु दिया गया थैं सौस्थ के मामले में किसी के भी बhon दूस्थ अपनी हेल्थ में अपेक्छित सफलता प्राप्त कर ले जाएंगे बस आपको दो काम करने है अगर आप बीमार है तो आपके लिए अलग है अडवाइस अगर आप बीमार नहीं है तो अलग अडवाइस पहले उन लोगों के लिए जिनकी हेल्थ थोड़ी खराब है अपने बुखार हो जाए तो भी बरफ मत खाओ अब आइस क्रीम खाना शुरू कर दें बुखार में तो फिर दिक्कत हो जाएगी तो बस उतने का पालन करें समस्याय समाथ होगी अगर आपको पिछले लंबे समय से हेल्थ में कुछ इशूज है तो पूर्डिमा के चंद्रमा के सा फिर इक्स का मतलब हुआ कि आपकी जो करंट रूटीन है लाइफ इस्टाइल हो एकदम ठीक ठाक चल रहे इसे ऐसे ही बनाए रखे इसमें ज्यादा हीला हवाली ना करें तो चीज़े ठीक रहेंगी पाल नमबर वन ये थी आपकी आज की रिडिंग कि आपका अक्टूबर 2024 कैसा रहेगा आज की रिडिंग आपको कैसी लगी अपने एक्सपिरियंस अपने अनुभो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूँगा बाइ हेलो पाइल नमबर टू आप सबका स्वागत है आपके रीडिंग में आपने भगवान श्री विश्णू को चुना था मेरे बगल में भगवान श्री हरी विश्णू की फोटो लगा दी गई है चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए का महिना कैसे रहेगा श्री हरी विश्णू भगवान जगत के पालन करता के रूप में जाने जाते हैं कार्ड नमबर वन आपके लिए अपियर वील ओफ फॉर्चून सेकंड पोजीशन पर आपके लिए जो कार्ड है दिस वन इस दा एमपर कार्ड नमबर थुरी आपके ल यह है फॉर आफ कप्स और लाश्ट कार्ड आपके लिए पियर हुआ है दमून अक्टूबर का महीना आपको एक दुविधा जना के स्थिति में ले जा सकता है अगर आप बिना योजना के काम करते हैं तो पहले समझ लेते हैं यह महीना आपको ऐसा भरमित कर सकता है कि चीजें आपके अनुरूप चल रही है शुरुआत में और इस भरम की वज़ा से आपको लगेगा कि आप सही कार्ड कर रहे हैं सही दिशा में बढ़ रहे हैं लेकि फिर आपको समझ में आएगा कि ना आप सही कार्ड कर रहे हैं न ना आप सही दिशा में बढ़ रहा है ना आपको सही रिजल्ट मिलने वाला है और तब तक देर हो जाएगी इसलिए इस महीने आप एक योजना बना ले अगर कुछ मुश्किल कारे करना है जिसकी पॉसिबिल्टी दिखती है कुछ एक मुश्किल कारे भी हो सकते हैं जो आपक के बकेट में आवें कि योजना का हिस्सा हूं उन्हें करना है उन्हें करने के लिए भी योजना बनाएं अपने आपको एक ऐसे परसन के तोर पे देखें जिसकी कैपिबिल्टी है यस आई केंडू इस तरह की मेंटेलिटी में लाएं हाव कैना इडू इट नहीं मनलब डर है इस बात को समझ लें ढंक से समझ लें क्योंकि इन कैपिबिल्टी के शक होने की या रिसोर्स के कमी होने की या फला चीज नहीं ठीक फला चीज नहीं ठीक अभी सही समय नहीं अभी यह है वो है ऐसा वैसा एक्सक्यूजिस के पीछे आपके छिपने की पॉसिबिल्टी भ दालेगा, और ना सिर्फ दालेगा, बलकि आपको ऐसा फिल भी कराएगा, कि शाएध थोड़ा समय लगेगा, अभी ठीक नहीं है, थोड़ा और रुकते हैं, थोड़ा और रुकते हैं, ऐक्चुल प्रॉब्लम कुछ नहीं है, बस ये मरिग मरीची का एक मिराज की तरह से है, कि बस समस्या नजर आ रही है जब कि समस्या कहीं है नहीं दिखाई नहीं मैं लब दिखाई दे रही है लेकिन असल में नहीं है जैसे मरिग मरीची का क्या है जब हम कभी आप ध्यान दीजें ना सड़क पर चलते हैं गर्मी के महीने में तो ऐसा लगता है दूर पानी भरा हु बस एक employee की तरह जैसे office के employee होते हैं मन हो ना हो काम करना है दिल लगे ना लगे अच्छा लगे बुरा लगे गुसा आए ना आए काम तो करना है उसमें तो अगर-मगर करी नहीं सकता तो उसी तरह से एक योजना बनाईए इस महीने की उस पर काम करी और वो होती चली जाएगी ये था एक दृष्टी में कि आपका महीना कैसा रहेगा अब लेते हैं आज की और एकल डिक गॉड्स और देखते हैं कि लाइफ के अलग-अलग आसपेक्ट पर आपके लिए और एकल कार्ड की क्या information आ रही है लव रिलेशन्शिप के लिए कार्ड पियर हुआ है माता भूमी भूमी धरती माता इनसे ज़्यादा प्यार हमें कोई भी नहीं करता ये अपने आपको हर तरीके से कंप्रोमाइज करती है हमारा पोशन करने के लिए इससे ज़्यादा क्या सब कुछ देती है आप कभी सोच कर देखिए कि जब से जन्म लिया है हमने इस प्रित्वी के लिए क्या किया सब ले ही तो रहे हैं दिया क्या कभी सोच कर देखिए हमने इस धरती को क्या दिया है हम सिर्फ ले रहे हैं दे नहीं रहे हैं तो यहां पर प्रेम की एक अलगी परिभाशा है माताधर्ती के साथ हमारी लेकिन ठीक है वे हमारी माँ है अब लव रिलेशन में वे क्या कहती है सबसे पहली चीज कि आपके कुछ रिचूवल्स होते हैं हर प्रेम संबंद में भाई बहन के रिचूवल्स जैसे रक्षबंधन का तिवहर आता है या उसके अलावां भी बहन के साथ एक एटिकेट होता है भाई के साथ आपका एक एटिकेट होता है अपनी अपनी लिमिट्स होती है उसके हिसाब से रिलेशन को मैनेज किया जाता है ठीक है तोर तरीके इसको अगर उन तोर तरीकों को i tigates को follow नहीं कर69 तो relation डिशंडीर भोगा तो वो कहते हैं कि बस इतंने का धियान उगा है जान बूजकर गलतिय नहीं करने पर never दियान देना है संबंधों में जान बूजकर उड़ती नहीं करें इस पर ध्यान देना है यह महीना आपको आपके रिलेशन में आपके प्रेम संबंधों में बहुत ही फुरूट फुल नेस देगा और यह फुरूट फुल नेस पॉजिटिव है निगेटिव नहीं है लेकिन आपकी मैनवल मिश्टेक चीजों को खराब कर सकती है इस पर देहां दीजी आसान तरीके से कहें तो पृतिवी हमें सब कुछ देती है हम चीजों को खराब करते हैं जब कोरोना पीरियड में लॉक्डाउन लगा था आप साइंस में भी पढ़े होंगे कि एक ओजोन लेयर है एटमस्फियर में जो सूरिकी पराबैगनी किरणों को अल् प्रिथिवी का जो प्रदूशां था वो बहुत परसेंटेज में डाउन हो गया गिर गया प्रदूशां मेरा तो मानना है कि उनाइटेड नेशन में एक मिटिंग करनी चाहिए और हर साल एक निश्चित समय पर 15 दिन के लिए गर्मियों में और 15 दिन के लिए सर्दियों मे जैसे स्कूल में छुट्टी होती ना वो समर्मिकेशन 15 दिन के ऐसे लॉक्डाउन लगा दे पूरी दुनिया बंद कर देनी चाहिए कि सब घर में रहो यार बात खतम होगी औफिस वापिस सब बन कोई वर्क फ्राम हो ने पंदरा दिन के छुट्टी सब कि कम से कम प्रकृ परिवार आपको अपना हिस्सा ही मानता है यह महीना आपको आपके परिवार के साथ आपके संबंधों में और गहराई में लाने में मदद करेगा एक दूसरे के साथ टुगेदरनेस में हेल्प करेगा और एक दूसरे को अंडिस्टूट करने में मदद करेगा यह महीना आपके लिए काफी positive है financial matters में card appear हुआ है श्री बलराम का जितनी महनत करेंगे पैसे की बढ़त उतनी ज्यादा होगी जितनी नहीं करेंगे वो उतना नहीं बढ़ेगा इसको ध्यान रखिए यही इसका मर्म है श्री बलराम देव का card कहते हैं कि महनत के उपर आपके अपने श्रम के उपर यह depend करता है कि आपके financials कितनी grow करेंगे अब यहां श्रम दो परकार के होते हैं पहला जो महनत किया जाए पसीना बहाया जाए और दूसरा जो दिमाग लगाया जाए दोनों में महनत लगती है बुद्धी लगाने में बहुत महनत लगती है मैं tarot reading करता हूँ बहुत सारे लोगों को लगता है बैठा रहता हूँ बोलता रहता हूँ और क्या ही होता है लेकिन इसमें कितनी energy खिच जाती है यह मुझे पता है और मेरा परिवार वाले जानते हैं क्योंकि मैं ठक जाता हूँ वे देखते हैं कभी-कभी relatives के यहां जानता हूँ और by chance वहां पर भी अगर reading वगरा करूँ तो उन्हें feel होता है कि अच्छा यह इतनी energy खिचता है कि अब आपको rest करना है meditation करना है वो है तो यहां आपको मानसिक श्रम और शारिरिक श्रम दोनों का समनवे बिठाना है अपने finances को इस महीने improve करने के लिए और अगर आप improve अतरिक्त नहीं करना चाहते चीजों को better रखना चाहते है और investment करना चाहते है तो यह महीना investment करने के लिए बीजा रोपन करने के लिए बहुत उपयूक्त है करिए और अब बीजा रोपन का मतलब क्या हो गया खेत में बीज लगाना तो गलत समय पर गलत फसल को हम अगर बो दें तो गड़बढ़ हो जाएगी ना जब गेहूं गाने का समय हो और हम धान बो दें तो गड़बढ़ हो जाएगी धान के समय में गेहूं बो दें तो गड़बढ़ हो जाएगी ठीक है तो बीजारो पड़ यानि इन्वेस्टमेंट के लिए भी समझदारी पर ध्यान दीजएगा, यानि मानसिक्ष्रम लगाईएगा, अकुपेशन यानि आपके प्रोफेशन्स इस पर कार्ड अपियर हुआ है, शुरी ब्रह्मा का, ब्रह्मा जी, आपके प्रोफेशनल, अकुपेशनल मामलों में जो कार्ड अपियर, इस पर इनकी जो इन्फरमेशन है, अकॉर्डिंग टू डैट, आप बस सिचुवेशन को अपहोल्ड करके, मैनेज रखने पर पूरा फोकस करें, ठीक है, क्या है कि प्रोफेशन में हर बार नया करने की जरूरत नहीं होती, कभी कभी उस पुरानी चीज को ही बहतर करना होता है, और आसान बाशा में बताता हूँ, आपने सुना होगा, कहते हैं, ठीक आउट अफ दा बॉक्स, बहुत साली लोग होते हैं, ऑफिस में बहुस अक्स नहीं है, यह पहले इसको ठीक कर लो, फिक्स दा बॉक्स, इसे ठीक करो, बाहर जाने जरूरत नहीं है, यही काम कर जाएगा, तो आपके अपने प्रोफेशनल मैटर्स में, आप जो कर रहे हैं, उसे शिद्दत से करें, उपर्चॉनिटी जो दिख रही हैं, उस पर काम करे कोशिश करें, प्रयास करें, और जो इमेजिन करते हैं, उस इमेजिनेशन को कैसे पाएं, हासिल कैसे करें, इसके लिए प्रयास रत हो जाएं, और प्लान करें, एकॉर्डिंगली चीजें मूव होती चली जाएंगी, यह महीना बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, लेकिन यह महीना ब्रमित कर सकता है, अब उस भ्रम जाल में ना पढ़ने के लिए अपने प्रोफेशनल मैटर में प्लैनिंग कर लीजिए, प्लैनिंग पर काम करिये, चीजें होती चली जाएंगी, एजूकेशनल मैटर में काड अपियर हूँआ है, नित्या नंद प्रभू आशातीत सफलता अपने educational matters में प्राप्त कर सकते हैं बस आपको अपने ऊपर एक आत्म विश्वास इस तरह का बनाना है कि हाँ मैं अपनी पढ़ाई में अपने प्रती समर्पित हूं और मुझे मेरे में कमी नहीं है हर स्टूडेंट को पता होता है कि वो कितने पानी में है काम चोरी स्टूडेंट को पता होता है कि हम काम चोरी कर रहे हैं दो घंटा प्लान करके एक घंटा पढ़ने वाले को पता होता है कि हमने एक घंटा चोरी कर ले वो चोरी ना कर रहे हैं दो घंटे की प्लानिंग ही मत क कर सकते हैं न हम आपको कुरसी से बांदे और बुक खोल दें तो आप पढ़ा ही नहीं कर पाएंगे आपके अंदर से भाव आना चाहिए तो वो अंदर के भाव को महसूस करने की कोशिश करिएगा और इसके लिए सबसे बढ़िया तरीका नित्यनेंदर प्रभू कहते हैं कि जो पढ़ते हो जो भी study चल रही है उसमें enjoy कुरूं बहुत सारे high school के बच्चे कहते हैं cost and theta जो पढ़ाया जाता है हाई स्कूल में उसका क्या यूज है हमारी लाइफ में अरे यूज है तब ही तो पढ़ाया जा रहा है वो अलग बात कि आप दूसरे प्रोफेशन में चले गए तो आप यूज नहीं कर रहे हैं आप उस दिशा में आगे बढ़ते तो फिर आपको यूज में आता वो चीज है ठीक है कि एब हेल्थ-related Matters में शुरी क्रिश्ण और शुरी क्रिश्ण का गोपाल सुरूब тоб तो सब से पहले अगर हेल्थ में किसी विल्डिंग्स में फ्लैट में रहना ठीक है और आप प्राकृतिक चीजों को नहीं देख सकते तो कम से कम जिस रूम में रहते हैं वहां पर ठीक ठाक साइज की एक प्राकृतिक सीनरी लगा दीजिए प्राकृतिक सीनरी में अगर पहाड हो तो उसे दक्षड की दिवार पर पानी हो तो उत्तर की दिवार पर लगाईएगा थिका इसका जराण दिहान दीज Sky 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 और सूर्य ऐस्त होने का दृष्ड Flbencherson पर फिस city Сейчас यूंड घएग वर्ना यह वास्तु विगाड़े में लगादे और पानी की सिंद्य की दख्षड में लगा दे तो फिर नुक्सान हो जाएगा है ना तो इसका ध्यान रखिएगा एक तो ये चीज दूसरा कुछ ऐसी चीजों का जो की बिना पकाए कंज्यूम की जाती है फ्रूट्स सैलेड इनका सेवन करें पानी मिल्क इसका सेवन करें तो आपके स्वास्त में अडिशनल बेनिफिट्स और लाब आपको ये महीना आपको आपके स्वास्त में आशातीत लाब देने वाला है तो उठाइए और फाइदा कमाईए पाइल नमबर टू ये थी आपकी आज की रिडिंग आज की रिडिंग आपको कैसी लगी अपने एक्सपिरियंस अपने अनुभो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखे इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलियेगा अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूँगा तब तक के लिए बाइबाई हेलो पाई नंबर थ्री आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में आपने भगवान शिव यानि महेश को चुना था पाई के रूप में सिंबोलिक के रूप में मेरे बगल में श्री भगवान शिव की फोटो लगा दी गई है चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं मेरी लगां शिव के बारे में कुछ कहने के आवश्यक्ता नहीं सभी लोग उनको जानते हैं जो सनातन धेरम के नहीं है वे भी जानते शिव सर्व व्यापी है सत्यम शिवम सुंदरम इसलाइन की मीनिंग बताता हूँ जो सत्य है वह शिव है शिव का अर्थ होता है ना जन्मा ना मरेगा जो शिव है जो हमेशा है ना जन्म लिया है ना उनके जाने का कोई मामला है वो थे हमेशा थे हैं और रहेंगे तो जो सत् ही शिव हैं और जो शिव हैं उन से सुन्दर फिर कोई हो ही नहीं सकता भाले वे शम्षान की भस में लपेटे हों अपने शरीर पर बालों में जटाएं बनाये हों लेकिन फिर भी वे सुन्दर है क्योंकि जो सदा रहेगा वही सुन्दर है सब्सक्राइं पहला काड़ आपके लिए उपियर कुईन ओर स्थैंपरण। पांच काड़ यदिए आपके लियह और सबादियर हो चुके यह महीनादा आपको आपके जीवन में एक ऐसे संतुलन को देने में मदद करेगा जो आपके आने वाले समय यानि निवंबर आनवर्ड्स आपको पैशनेटली अपने कार्यों को करने सफलता अरजित करने अपने टार्गिट्स को अचीव से हो नहीं पाया और जिन नई योजनाओ पर आपको कार्य करना था उसमें भी भटकाव आया तो ये चीजें उस तरह से ड्राइव हो गई कई मामलों में आपको गलत भी समझा गया कई मामलों में आपको अपने ही behavior को समझने में problem भी हो गई कई मामलों में आप अपने आपको अपने आप में ही collapse करते हुए देखे और कई मामलों में आपने डिस्क स्वयम के द्वारा लिए गए निरणयों को ignore कर दिया और बाद में आकर के देखा कि अच्छा मैंने जो पहले सोचा था वो बिल्कुल सही था वही decision लेना चाहिए था तो वो नकारात मकता हैं बीच चुकी अब वरतमान में positivity और ये महीना आपको balance करेगा आपको संतुलित करेगा कई सारे damages कंट्रोल करेगा और चीज़े बेहतर होती जाएंगी और इस महीने आपको ध्यान ये रखना है कि आप जल्दबाजी में बिल्कुल न रहें इतमिनान में रहें धीरे धीरे काम करें धीरे धीरे चीज़ों को होने दें और जब जल्दी का momentum आएगा तब आपको पता चल जाएगा कि इस वाले point पर मुझे तेजी दिखानी पड़ेगी ठीक है अन्यथा गरबड़ हो जाएगा अगर situationally तेजी दिखाने की आवश्यक्ता नहीं है तो इतमिनान से काम करें यह महीना positive है negative नहीं है और आपके लिए काफी fruitful भी है तो यह यह था इस महीने का एक glance एक दृष्टी की कैसा रहेगा अब लेते हैं आज की और एकल डिक जो है card appear वाराह भगवान विश्णों के वाराह सुरूप भगवान विश्णों ने वाराह का अतार लिया था जब एक दैत था जिसने प्रत्वी को जो है यूनिवर्स में मौझूद एक बहुत बड़े ocean में समदर में फेक दिया था प्रत्वी के समदर में नहीं ठीक है जैसे है अब love relation के बारे में वाराह सुरूप भगवान विश्णों का आपकी अपने प्रेम संबंधों में जो खुद की duty है बस उसका धियान रह घले लिए उसका नहीं उसकी duty का नहीं आपकी duty हमारा अपने प्रेम संबंधों में भी एक करतव्य होता है जिसको duty थैसका बी उस कर मदर हो प्रेम किसी से भी हो सकता है प्रेम किसी में बहुत लोगों से होता है और हम एक जीवन में मल्टिपल लोगों से प्यार करते हैं तो यहां पर जो लव के बारे में आ रहा है उसमें आपका प्यार किस से है आप अपनी बहन से प्यार करते हैं उस मामले में समझना चाहत मां से करते हैं उस मामले में रीडिंग देख रहे हैं कभी कभी होता है बैचलर लोग भी है आप शादी शुदा हैं अपने पतनी या अपने पती के साथ अपने संबंध को देख रहे हैं आप कपल relationship में शादी नहीं हुई हैं आप अपने partner को देख रहे हैं उसके लिए आप बस अपने कर्तव को सही ढंक से निभा ले जाएं इतना ही ध्यान दीजिए इस महीने और यही चीज उसे ना सिर्फ गदगद करेगी बलकि पिघलाएगी और आपके प्रतिसमर्पन की भाव में लाएगी यह महीना प्रेम संबंदों में अच्छा रहेगा फ्रूटफुल रह लेकिन आपको परिवार की केर करनी होगी रिस्पेक्ट करनी होगी सम्मान देना होगा ध्यान देना होगा और परिवार के तोर तरीके रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करना होगा अगर आप यह करते हैं तो आप परिवार को जैसे चाहें जितना चाहें इस्तेमाल कर सकते ह परिवार अपने आपको आपके लिए यूज होने देगा, ये महीना ऐसा रहेगा, लेकिन इस महीने आप अगर परिवार की केर और रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, तो फिर आपको नुक्सान भी हो सकता है, इसका ध्यान रखिएगा. फाइनेंसल मैटर्स में काड़ अपियर कूर्म, भगवान विश्णुन के कच्छा पाउतार, कूर्म वतार, 12 सत्य यूग में समुद्र मंथन जब हुआ था, तो भगवान विश्णुन ने कच्छा पाउतार लिया था, क्योंकि मंद्रा चल परवत को तिकाने के लिए, उसका भार समालने के लिए, कि वो जब समुद्र मंतन हो, तो परवत को घुमाना था, मतनी की तरह से, अब वो घुमने की वज़ा से समुद्र में धस्ता जा रहा था, ठीक है, तो भगवान विश्णु कच्छप के रूप में आ गए, और उन्होंने अपनी पीठ पर उसका को इस्टैبل करेगा, बैलनस करेगा, री ऑर्गनाइज करेगा और आपकी फाइनेंसल ग्रोथ इस महीने थोड़ी धीमी लेकिन कंसिस्टेंट रहेगी, इस धीमी ग्रोथ से आपको परेशान नहीं होना है, कंसिस्टेंसी बनी रहे, इस पर ध्यान देना है, इसको याद यहां पर जो information इस महीने के लिए आ रही है वो यह आ रही है कि आप situation को या अपने profession को सिर्फ उसी तरह से manage करें जिस तरह से अभी तक manage करते आए हैं और अगर पीछे आपने कुछ गलतियां लगातार करी हैं जिसके बारे में आप जानते हैं कि मैंने गलत किया है मुझे ठीक क लिजे यानि जो आपके कर्म हैं अपने profession अपने business अपने job में उसे पूरा करें अपने कर्म से हटे नहीं अपने कर्म से पीछे मत हटें डटे रहें और आपको अच्छे positive results मिलेंगे इस महीने अपने ब्यापारिक मामलों में अगर या अपने profession के मामले में अगर पिछले तीन महीने से छे महीने से या साल भर से मतलब ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं मेरे पास information आ रही है पहले तीन महीने आए फिर आचा कुछ लोग है छे महीने वाले फिर कुछ लोग है साल भर वाले अगर लगातार रुकावट देख रहे हैं एक होता है ना कि ब्यापार का चलना और एक होता है रुकावट देखना कि ब्याउधान आ रहे हैं अगर ब्याउधान आ रहे हैं तो आपको श्री जगनाथ जी का दर्शन करना चाहिए आप अपने अगर आप जगनाथ पूरी नहीं जा सकते तो जड़ा पता करिए आपके आसपास भी जगनाथ जी के मं आईए घर में रख लीजिए या फिर मन ही मन उनको प्रणाम करिए उनके प्रतिश्रुद्धा का भाव रखे उनको याद करिए और कोशिश करिए कि अपने व्यापारिक प्रतिश्ठान पर आप उनकी एक फोटो लगा ले दुकान पर लगा ले जाब करते हैं तो अपने काम शुरू कर रहा हूं अब देख लीजिए और शुरू करिए वे सब कुछ देख लेंगे समाल लेंगे और सारे ब्योधान हटा देंगे यह महीना आपके ब्यापारिक मामलों में आपके सिचुवेशन को निट्रलाइज भी करेगा बैलेंस भी करेगा एजुकेशनल मैट तो स्कूल का सेलिबस होता है कॉलेज का सेलिबस होता है वो एक होता है आपका अपना सेलिबस क्या है कि मुझे इस महीने कितना करना है कितने चैप्टर पढ़ने है कितनी देर पढ़ना है कितना राइटिंग प्रैक्टिस करनी है कितना लर्निंग करनी है एक प्रारूप ब चार-पच्छे महीनों से हेल्थ में अगर एक डाउन फॉल देख रहे हैं थाकान ज्यादा हो रही है हेल्थ में ऐसी दिक्कत आ रही है जहां पर शरीर अकड रहा है या दर्द रह रहा है तो आपको लिटरली एकसरसाइज शुरू करने की जरूरत है अगर आप एकसरसाइज कर रहे हैं तो खुली हवा में करें बंद कमरे में कोशिश करें कि ना करें छट पे चले जाईए छट पे एकडम बीचों बीच में आ जाईए जब बीचों बीच में छट पे आ जाते ना तो फिर चार दीवारी के बीच में आप दिखाई नहीं देते पहला तो यह दूसरा health related matters में आप अपने खान पान पर थोड़ा सा traditional हो जाएं traditional होने का क्या मतलब होता है traditional foods खाएं वो packet वाली चीजें पिज्जाब बर्गर और फलाना धिमकाबू उसको थोड़ा बंद कर दें घर में बनी चीजे खाएं एक महीना यह continue करें उसके बाइट decide कर लिजेगा कि अब इसे आगे continue करना है या फिर packet खोलने है सारे आपके स्वास्त में वो लाभाब को मिलेगा जो आपकी दिक्कतों को खतम करेगा उन लोगों की बात जिनके स्वास्त में कोई समस्या नहीं है आपके स्वास्त के मामले में आप हरी चीजों का seven करें ग्रीन चीजों का ठीक है ग्रीन में कुछ भी हो सकता है उसका seven करें पका कर खाएं कच्चा खाएं मर्जी आपकी आपके health में आपको ना सिर्फ nutrition अच्छे मिलेंगे बलकि आपको energy भी काफी ज़्यादा फील हो तो पाइल नमर थरी ये थे आपकी आज की reading कि आपका October 2024 कैसा रहने वाला है आज की reading आपको कैसी लगी अपने experience अपने अनुभो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूँगा बाई बाई